हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग large sample test and small sample test के TYPE 4 को स्टडी करने वाले हैं। ओके, TYPE 3 के TYPE 3 के ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी ही वीडियो बनाई हुई है। ओके, अगर आपने नहीं देखा तो पहले उसको देखो। इस वीडियो में हम लोग TYPE 4 को कंप्लीट करने वाले हैं। ओके, जो हम लोगों ने जो हम लोगों ने TYPE 1 देखा था वो था population mean mu is given. Okay, उसमें पॉपुलेशन मीन दिया था, पॉपुलेशन मीन को हम लोग mu बोलते हैं। ओके, और हमारा वो लार्ज सैंपल का टाइप था। ओके, सेकेंड टाइप जो हम लोगों ने देखा था वो पॉपुलेशन मीन गिवन था और वो हमारा स्मॉल सैंपल का एग्जाम्पल था। दोनों का हेडिंग देखो सेम है, लेकिन ये फर्स्ट वाला हम लोगों का लार्ज का था और सेकेंड वाला हम लोगों का स्मॉल का था। ओके, TYPE 3 जो हम लोगों ने देखा था उसमें पॉपुलेशन मीन नहीं दिया था। ओके, और वो हम लोगों का small sample test का टाइप था। TYPE 4 जो हम लोग आज स्टडी करने वाले, testing the difference between mean. Testing the difference between mean क्या होता है? टेस्टिंग द डिफरेंस, डिफरेंस दो टर्म रहेगा तभी तो डिफरेंस कैलकुलेट होता है। मतलब यहाँ पे हम लोगों को दो सैंपल देखना पड़ेगा। ओके, और ये हमारा टाइप लार्ज सैंपल के ऊपर है। ओके, अगर testing the difference between mean TYPE 4, TYPE 5 भी आपका सेम है, testing the difference between mean, मतलब ये स्मॉल सैंपल का ये और ये लार्ज सैंपल का है। ओके, और TYPE 4 और TYPE 5 में दो सैंपल रहता है और TYPE 1 2 3 में खाली एक ही सैंपल रहेगा। ओके, और TYPE 4 TYPE 5 में दो सैंपल होता है। और लास्ट है हमारा TYPE 6 chi square test. हम लोग आज TYPE 4 को कंप्लीट करने वाले। ओके, तो TYPE 4 testing the difference between mean और large sample test, ये लार्ज सैंपल का एग्जांपल है। लार्ज सैंपल मतलब क्या होता है, अगर सैंपल का साइज 30 या 30 से ज़्यादा रहेगा तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, large sample test बोलते हैं। ओके, और ये large sample test का फॉर्मूला है, लार्ज सैंपल रहेगा, सैंपल जब आपका लार्ज रहेगा तो हम लोग जेड डिस्ट्रीब्यूशन यूज करते हैं। ये आपका मेन फॉर्मूला है, x one bar minus x two bar upon S C. X one bar x two bar मतलब फर्स्ट सैंपल का मीन, सेकंड सैंपल का मीन। ओके, एस सी मतलब स्टैंडर्ड एरर, और स्टैंडर्ड एरर फाइंड आउट करने के लिए ये तीन फॉर्मूला है। ओके, इसमें से आपको जैसे क्वेश्चंस रहेगा वैसे आपको यहाँ से एक फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। ओके, एस सी के लिए ये तीनों में से एक फॉर्मूला ही आपको अप्लाई कर, करना पड़ेगा। तो एस सी का फर्स्ट फॉर्मूला क्या है, population S D. Population S D को हम लोग क्या डिनोट करते हैं, सिग्मा। सेम रहेगा, पॉपुलेशन एस डी सेम रहेगा, बट नोन, नोन मतलब उसका वैल्यू भी मालूम होना चाहिए हम लोगों को। फर्स्ट फॉर्मूला हम लोग कब अप्लाई करेंगे, सिग्मा सेम है और नोन भी है, मतलब मालूम, मालूम भी है, तो हम लोग ये फर्स्ट वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। सेकेंड वाला फॉर्मूला में आपको सैंपल का एस डी, सैंपल का एस डी हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, एस वन और एस टू। एस वन और एस टू का वैल्यू मालूम है तो हम लोग सेकेंड वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। और थर्ड वाला फॉर्मूला हम लोग कब यूज करेंगे, पॉपुलेशन एसडी सेम है बट उसका वैल्यू मालूम नहीं है, पॉपुलेशन एसडी सेम है बस बट उसका वैल्यू मालूम नहीं है, तो हम लोग कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, ये सी वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। ओके, एग्जाम्पल में आपको जो कंडीशंस दिया रहेगा उसके ऊपर आपको इसमें से एक फॉर्मूला यूज करके एससी का वैल्यू फाइंड आउट करना पड़ेगा। ओके, अभी हम लोग फर्स्ट एग्जाम्पल को देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है मेरा the mean of two sample of size 1000 and 2000 are 67.5 and 68 inches. Can the sample regarded drawn as from the same population, same population of SD 2.5 inches? Okay, ये एग्जाम्पल है। अभी ये एग्जाम्पल में पहले हम लोग गिवन में जो कुछ डेटा दिया है वो लिख के लेते हैं। ओके, सैंपल का साइज एन वन एन टू, कितना सैंपल है हमारा, दो सैंपल। अगर दो सैंपल रहेगा तो आपका TYPE 4 या TYPE 5 का एग्जाम्पल रहेगा। हम लोग इस वीडियो में TYPE 4 को कंप्लीट करेंगे। TYPE 4 हमारा लार्ज सैंपल के लिए है। ओके, यहाँ पे दो सैंपल है मेरे पास, उसका साइज है 1000 2000, मतलब N one equal to one thousand, N two equal to two thousand और 30 से ग्रेटर है, इसलिए ये लार्ज सैंपल का एग्जाम्पल है। क्लियर हो गया? TYPE 4 का एग्जाम्पल कैसे समझ में आएगा? TYPE 4 में कितना सैंपल रहता है, दो सैंपल, और वो लार्ज होना चाहिए, मतलब उसका साइज 30 से बड़ा होना चाहिए। ओके, तो ये हमारा TYPE 4 का एग्जाम्पल है, ये तो क्लियर हो गया। Okay, the mean of two sample 1000 2000, ये दो सैंपल है, सैंपल का साइज एन वन और एन टू से डिनोट करेंगे, और मीन, उसका मीन दिया है 67.5 और 68। मीन मतलब पहले सैंपल को हम लोग एक्स वन बार डिनोट करेंगे और दूसरे सैंपल को हम लोग एक्स टू बार डिनोट करेंगे। सैंपल का मीन हम लोग एक्स बार से डिनोट करते हैं, जो हम लोगों ने फर्स्ट टाइप में ये सब नोटेशन को देखा है। ओके, तो यहाँ पे दो सैंपल है ना, तो मैंने एक्स वन बार और एक्स टू बार डिनोट किया। चलो ये तो क्लियर हो गया। Can the sample regarded drawn from the same population of S D, population का एस डी, पॉपुलेशन का एस डी हम लोग किससे डिनोट करते हैं, सिग्मा से, और उसका वैल्यू क्या है, 2.5 है। ओके, क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम लोग हाइपोथेसिस सेट करेंगे। हाइपोथेसिस में हम लोग क्या सेट करते हैं, हाइपोथेसिस हम लोग किसके रिलेटेड सेट करते हैं, पॉपुलेशन मीन से रिलेटेड सेट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे दो सैंपल है, तो हम लोग यहाँ पे ऐसा, अ, हाइपोथेसिस सेट करेंगे कि mu one equal to mu two, मतलब दोनों सैंपल का, दोनों सैंपल का पॉपुलेशन मीन सेम है। ओके, एच ए मतलब क्या, अल्टरनेटिव, दोनों सैंपल का पॉपुलेशन मीन सेम नहीं है। क्लियर हो गया। अगर दो सैंपल रहेगा तो आपका ये डेफिनेशन है या इससे आप लोग हाइपोथेसिस सेट कर सकते हो। ओके, दो सैंपल रहेगा तो हम लोग mu one equal to mu two, mu one not equal to mu two लेंगे। ओके, सेकेंड पार्ट है हमारा टेस्ट स्टैटिस्टिक्स। टेस्ट स्टैटिस्टिक्स में कैलकुलेशंस होता है। कैलकुलेशन स्टैंडर्ड फॉर्मूला है z equal to x one bar minus x two bar upon S C. Large sample रहेगा तो हम लोग जेड डिस्ट्रीब्यूशन यूज करते हैं, अगर सैंपल स्मॉल रहेगा तो यहाँ पे टी डिस्ट्रीब्यूशन आता है। ओके, तो अभी यहाँ पे एक्स वन बार और एक्स टू बार मालूम है हम लोगों को, लेकिन प्रॉब्लम है एस सी। एस सी का कितना फॉर्मूला है हमारे पास, तीन फॉर्मूला है और उसमें से एक ही अप्लाई करना, करने का है आपको, तो वो कौन, कौन सा अप्लाई करेंगे ये कैसे समझ में आ जाएगा। पहले एस सी का जो तीन फॉर्मूला है ना उसको देखते हैं। ओके, देखो एस सी का फॉर्मूला क्या है, first population S D same है बट नोन है, मतलब पॉपुलेशन एस डी मतलब सिग्मा सेम है और उसका वैल्यू भी मालूम है। ये कंडीशन हम लोगों के एग्जाम्पल में देखो, पॉपुलेशन एस डी सेम और उसका वैल्यू भी मालूम है, इसलिए मैंने यहाँ पे सेम और नोन लिखा है। ओके, देखो पॉपुलेशन एस डी सेम और उसका वैल्यू भी मालूम है, पॉपुलेशन एस डी सेम और उसका वैल्यू भी मालूम होना चाहिए, तो मैं फर्स्ट वाला फॉर्मूला यहाँ पे एस सी के लिए अप्लाई करूंगा, सेम एंड नोन। तो पॉपुलेशन एस डी मतलब सिग्मा का वैल्यू 2.5 यहाँ पे पुट कर दिया, एन वन एन टू मालूम है, इसको सॉल्व करो 0.096। ओके, एस सी का ये वैल्यू यहाँ पे जेड के फॉर्मूला में सब्सटीट्यूट करो, X one bar x two bar हम लोगों को ऑलरेडी मालूम है, इसका कैलकुलेशन करो माइनस टू पॉइंट टू जीरो आया। ओके, अगर जेड का वैल्यू या टी का वैल्यू माइनस में आता है तो उसको हम लोग मॉड में शिफ्ट करते हैं, मतलब 5.20। थर्ड पॉइंट क्या रहेगा हमारा एल ओ एस, मतलब level of significance, alpha equal to 5%, अगर दिया नहीं रहेगा तो हम लोग बाय डिफॉल्ट 5% मतलब 0.05। क्रिटिकल वैल्यू में टेबल से वैल्यू आता है, the table value of Z at 5% L O S is 1.96। अगर आपका सैंपल लार्ज रहेगा तो उसमें आपको दो ही वैल्यू याद रखना पड़ेगा, एक 5% का रहता है 1.96, 1% का रहता है 2.58। लेकिन अगर आपका सैंपल स्मॉल रहेगा तो उसके लिए हम लोगों को एक प्रॉपर टेबल है टी डिस्ट्रीब्यूशन का, वो देखना पड़ेगा, लेकिन इसके लिए हम लोगों को खाली दो ही वैल्यू मालूम होना चाहिए। ओके, तो 5% का वैल्यू है 1.96। डिसीजन में हम लोग क्या करते हैं, कैलकुलेटेड वैल्यू और टेबल वैल्यू को कंपेयर करेंगे। मेरा कैलकुलेटेड है 5.2 और टेबल है 1.9, मतलब कैलकुलेटेड ग्रेटर है, तो यहाँ पे मैंने the calculated value of z equal to 1.15 is greater than table value of z equal to 1.96, मतलब ये कैलकुलेटेड है ना वैल्यू मेरा, वो टेबल वैल्यू से ग्रेटर है। अगर ग्रेटर रहेगा तो नल हाइपोथेसिस रिजेक्टेड, मतलब यहाँ पे हम लोगों ने जो भी एज्यूम किया है ना उसको हम लोग क्या करेंगे, रिजेक्ट करेंगे। क्लियर हो गया फर्स्ट एग्जाम्पल।
Next second example, the average marks of score by 32 boys is 72 with SD 8, while that 36 girls is 70 with SD 6. Test 1% LOS whether boys perform better than girls. Okay, यहाँ पे भी देखो बॉयज एंड गर्ल्स है, मतलब दो सैंपल है, इसलिए ये TYPE 4 या TYPE 5 का एग्जाम्पल रहेगा, क्योंकि TYPE 4 और TYPE 5 में दो सैंपल आता है। ओके, तो यहाँ पे N one equal to thirty two, N two equal to thirty से, दोनों ही सैंपल मेरा 30 से ज़्यादा है, इसलिए ये लार्ज सैंपल का एग्जाम्पल है जो इस वीडियो का हमारा आज का टॉपिक है। ओके, तो एन वन मतलब thirty two boys, N two मतलब थर्टी सिक्स गर्ल्स। ओके, अभी ये 32 बॉयज का मीन, एवरेज मतलब mean, mean marks score by 32 boys is 72, मतलब 32 बॉयज का मीन 72, मतलब x one bar 72 with S D. Okay, मतलब सैंपल का एस डी है ये, मतलब यहाँ पे हम लोगों ने S one equal to eight किया क्योंकि बॉयज एंड गर्ल्स ये सैंपल है। Okay, while 36 girls N two equal to thirty six, उसका मीन दिया है 70, एक्स टू बार 70 और उसका एस डी है S two equal to six है। ओके, जो भी वैल्यू गिवन में था वो लिख के ले लिया हम लोगों ने। हाइपोथेसिस सेट करेंगे mu one equal to mu two, mu one not equal to
कडी लावतो, नंतर फोन कर.
mu one not equal to mu two. Clear हो गया यहाँ तक। टेस्ट स्टैटिस्टिक्स का ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है हम लोगों का, X one bar X two bar हम लोगों को मालूम है, लेकिन एस सी मालूम नहीं है। तो एस सी का तीन फॉर्मूला हमारे पास है, तो उसमें से यहाँ पे कौन सा अप्लाई करना पड़ेगा तो वो देखते हैं पहले। ओके, एस सी के लिए देखो हम लोगों को यहाँ पे S one S two sample का एस डी मालूम है। देखो यहाँ पे second formula sample S D S one and S two known, तो हम लोग यहाँ पे सेकेंड वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। ओके, पॉपुलेशन एसडी का कोई क्वेश्चंस में हम लोगों को वर्ड दिया ही नहीं है, पॉपुलेशन, पॉपुलेशन एसडी दिया ही नहीं है क्वेश्चन में, तो ये पॉपुलेशन एसडी वाला जो ए, ए और सी है ना वो कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि पॉपुलेशन एसडी का कोई वर्ड ही दिया नहीं है हमारे क्वेश्चंस में। ओके, तो फर्स्ट और लास्ट वाला फॉर्मूला कैंसिल, तो sample S D S one S two दिया है, तो देखो यहाँ पे एस वन एस टू दिया है, मतलब ये वाला फॉर्मूला हम लोग सेकंड वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। एस वन का वैल्यू एट, एट का स्क्वायर, एस टू का वैल्यू सिक्स, सिक्स का square, N one N two मतलब थर्टी टू थर्टी सिक्स, इसका वैल्यू है one point seven three, S C का वैल्यू यहाँ पे पुट करो, X one bar X two bar already मालूम है, तो Z equal to one point one five, L O S मतलब लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, यहाँ पे क्वेश्चन में 1% दिया है तो 0.01, क्रिटिकल वैल्यू मतलब टेबल का value, table value of Z at 1% L O S is 2.58। Okay, आपको दो वैल्यू याद रखने का है, 5% का 1.96, 1% का 2.58। क्लियर हो गया। ओके, देन डिसीजन में हम लोग क्या करते हैं, टेबल वैल्यू और कैलकुलेटेड वैल्यू को कंपेयर करेंगे। ओके, कैलकुलेटेड 1.1, टेबल 2.5, मतलब कैलकुलेटेड लेस देन है हमारा। ओके, तो यहाँ पे calculated value of z equal to 1.15 is less than table value of z equal to 2.58, इसलिए नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड। अगर लेस देन रहेगा तो हम लोग उसको क्या करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। क्लियर हो गया सेकंड क्वेश्चन।
नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, test the significance of difference between the mean of two normal population with same SD of the following data. Sample one, sample two, size दिया है, मीन दिया है, एसडी दिया है। Okay, sample one N one hundred है, ओके, उसका मीन मतलब x one bar sixty four, उसका सैंपल एस डी मतलब S one six, N two two hundred, second sample का मीन है सिक्सटी सेवन और S D S two eight है। क्लियर हो गया। यहाँ पे हाइपोथेसिस हम लोगों ने सेट किया, test statistics z equal to X one bar minus X two bar upon S E. यहाँ पे X one bar X two bar हम लोगों को क्वेश्चंस में दिया है, लेकिन एस ई, एस ई के लिए हम लोगों के पास तीन फॉर्मूला है, तो उसमें से कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई होगा वो पहले देखते हैं। ओके, अभी यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होने का है। क्लियर हो गया। यहाँ पे देखो, यहाँ पे एस वन एस टू दिया है, जो हम लोगों ने अभी जो क्वेश्चंस किया था ना उसमें भी एस वन एस टू था। देखो यहाँ पे एस वन एस टू, बहुत स्टूडेंट यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, एस वन एस टू दिया है तो डायरेक्ट सेकंड फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चंस में population with same S D, okay, जैसे मैंने सेकंड क्वेश्चंस में आप लोगों को बोला था पॉपुलेशन एस डी का वर्ड ही नहीं दिया था सेकंड क्वेश्चन में, लेकिन यहाँ पे देखो आपको population with same S D, तो यहाँ पे पॉपुलेशन थर्ड वाला फॉर्मूला देखो, population S D same but unknown. यहाँ पे पॉपुलेशन एस डी सेम है लेकिन उसका वैल्यू मालूम नहीं है। क्लियर हो गया क्या? पॉपुलेशन एस डी सेम रहेगा और उसका वैल्यू मालूम नहीं रहेगा तो हम लोग थर्ड वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। और जो हम लोगों ने फर्स्ट क्वेश्चन देखा था ना उसमें पॉपुलेशन एस डी सेम था लेकिन उसका वैल्यू मालूम था, तो इसलिए हम लोगों ने वहाँ पे फर्स्ट एग्जांपल में फर्स्ट फॉर्मूला यूज किया। सेकंड एग्जांपल में हम लोगों ने खाली सेक, ये सेकंड वाला फॉर्मूला यूज किया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन एसडी का वर्ड ही नहीं था क्वेश्चन में। ओके, ये आपको चेक करने का है बराबर से। तो ये क्वेश्चंस में पॉपुलेशन एसडी सेम है बोला है हम लोगों को, लेकिन उसका वैल्यू नहीं दिया है, तो हम लोग थर्ड वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, population SD same but unknown वाला। ओके, तो यहाँ पे मैंने थर्ड फॉर्मूला लिख दिया, एस वन मतलब सिक्स का स्क्वायर, एस टू मतलब एट का स्क्वायर, और यहाँ पे देखो पहले एन टू है फिर एन वन है, ये दोनों का डिफरेंस क्लियर हो गया आपको। यहाँ पे डिवाइड में एन वन एन टू है और यहाँ पे एन टू एन वन है। एन टू का value two hundred, N one का वैल्यू हंड्रेड, हम लोगों को वैल्यू मिला zero point nine zero five. S C का वैल्यू यहाँ पे सब्सटीट्यूट किया, X one bar X two bar already मालूम है माइनस थ्री पॉइंट थ्री वन, लेकिन जेड के या टी का वैल्यू माइनस में आता है तो हम लोग उसको मॉड में शिफ्ट करते हैं। L O S alpha five percent zero point zero five, critical value मतलब टेबल का वैल्यू फाइव परसेंट का वैल्यू है one point nine six. Okay, decision मतलब हम लोग टेबल वैल्यू और कैलकुलेटेड वैल्यू कंपेयर करेंगे। यहाँ पे कैलकुलेटेड वैल्यू टेबल से ग्रेटर है थ्री पॉइंट थ्री और वन पॉइंट नाइन मतलब ये ग्रेटर हो गया, तो calculated value of z equal to three point three one is greater than the table value of z equal to one point nine six. अगर ग्रेटर रहेगा तो ये जो हाइपोथेसिस, नल हाइपोथेसिस हम लोगों ने एज्यूम किया है ना, उसको रिजेक्टेड करेंगे। क्लियर हो गया थर्ड एग्जाम्पल।
Next fourth example, if two independent random sample of size 15 8 have the population mean and population SD, x1 बार दिया है, सिग्मा 1 दिया है, x2 बार दिया है, सिग्मा 2 दिया है। Test the hypothesis that mu one equal to mu two at five percent L O S. ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी ये इंपॉर्टेंट क्यों है वो देखते हैं हम लोग। ओके, यहाँ पे देखो एन वन कितना दिया है 15 और एन टू कितना है 8 है। अभी ये सबसे पहले मुझे ये बताओ, ये लार्ज सैंपल का एग्जाम्पल ही नहीं है, क्योंकि ये जो आज का टॉपिक है ना TYPE 4 हमारा, ओके, TYPE 4 हमारा लार्ज सैंपल के लिए है, तो ये लार्ज एन वन एन टू thirty से कम है, मतलब ये स्मॉल सैंपल का एग्जाम्पल हो गया। फिर भी ये स्मॉल सैंपल का एग्जाम्पल मैं लार्ज से सॉल्व करूंगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो पॉपुलेशन एसडी रहता है ना, पॉपुलेशन एसडी, वो खाली लार्ज सैंपल में ही रहेगा, स्मॉल सैंपल में पॉपुलेशन एसडी नहीं आता है। जो हम लोगों का TYPE 2 और TYPE 3 है ना, वो देखो स्मॉल का है। ओके, क्लियर हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। या फिर से सुनो, यहाँ पे एन वन एन टू फिफ्टीन एट है, ओके, 30 से कम है तो लेकिन ये स्मॉल सैंपल हो गया। ओके, इस वीडियो का आज का हमारा लार्ज सैंपल का टॉपिक है, तो ये स्मॉल सैंपल का हम लोगों ने यहाँ पे क्यों लिया है? ओके, क्योंकि ये स्मॉल सैंपल का एग्जाम्पल हम लोगों को लार्ज के मेथड से सॉल्व करने का है। ऐसा क्यों? क्योंकि population SD sigma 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 मतलब पॉपुलेशन एसडी, और पॉपुलेशन एसडी खाली लार्ज सैंपल में ही आता है, स्मॉल सैंपल में नहीं आता है। ओके, लेकिन ये स्मॉल सैंपल है और यहाँ पे पॉपुलेशन एसडी दिया है, तो पॉपुलेशन एसडी स्मॉल में नहीं आएगा, इसलिए ये एग्जाम्पल मुझे लार्ज से सॉल्व करना पड़ेगा। ओके, तो एक्स वन बार दिया है, एक्स टू बार दिया है, सिग्मा वन दिया है, सिग्मा टू दिया है। यहाँ पे हम लोगों ने हाइपोथेसिस सेट किया mu one equal to mu two, mu one not equal to mu two, test statistics X one bar equal to minus X two bar upon S C. तो यहाँ पे एस सी के लिए कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा वो पहले देखते हैं। ओके, देखो यहाँ पे हम लोगों ने जो हमारा TYPE 1 देखा था ना, वहाँ पे हम लोगों ने देखा था एस रहेगा तो एस ले लो, सिग्मा रहेगा तो सिग्मा ले लो। तो यहाँ पे मुझे पॉपुलेशन एसडी, दोनों पॉपुलेशन एसडी का वैल्यू मालूम है, तो पॉपुलेशन एसडी मतलब एस वन एस टू में कंसिडर करूंगा यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे सेकेंड वाला फॉर्मूला यूज करूंगा जिसमें मुझे एस वन एस टू मतलब सिग्मा वन सिग्मा टू मालूम है। ओके, तो यहाँ पे लिखा है देखो मैंने एस वन मतलब सिग्मा वन, एस टू मतलब सिग्मा टू। तो यहाँ पे एस वन स्क्वायर मतलब sigma one square seventy five का स्क्वायर अपॉन एन वन है फिफ्टी, एटी का square upon eight, thirty four point twenty seven. ये एस सी का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, ऊपर X one bar X two bar का वैल्यू ऑलरेडी मालूम है, इसका answer minus zero point nine three, उसको मॉड में डाल दो जीरो पॉइंट नाइन थ्री हो जाएगा। L O S five percent zero point zero five, क्रिटिकल वैल्यू मतलब टेबल से वैल्यू आता है, फाइव परसेंट का वैल्यू one point nine six. Decision मतलब हम लोग कैलकुलेटेड वैल्यू और टेबल वैल्यू को कंपेयर करेंगे, कैलकुलेटेड टेबल से कम है ज़ीरो पॉइंट नाइन और ये zero point sorry one point nine और ये ज़ीरो पॉइंट नाइन मतलब ये कम हो गया, तो calculated value of Z is less than table value of Z equal to one point nine six. अगर लेस देन रहेगा तो नल हाइपोथेसिस मतलब ये यहाँ पे जो भी एज्यूम किया है ना हम लोगों ने उसको हम लोग क्या करेंगे, एक्सेप्टेड करेंगे। क्लियर हो गया ये एग्जाम्पल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्लियर हो गया। फिर से देखो ये एग्जाम्पल स्मॉल का है क्योंकि फिफ्टीन एट थर्टी से कम है, थर्टी से कम रहेगा तो ये स्मॉल सैंपल रहता है, लेकिन ये आज का हमारा टॉपिक है लार्ज सैंपल है, तो मैंने स्मॉल का एग्जांपल लार्ज में क्यों लिया, क्योंकि क्वेश्चन में ना मुझे पॉपुलेशन एसडी दिया हुआ है, पॉपुलेशन एसडी ये खाली लार्ज में आता है, स्मॉल में पॉपुलेशन एसडी नहीं आता है। ओके, जो हमारा, जो अपना वीडियो सेकेंड वीडियो और थर्ड वीडियो है ना वो हमारा स्मॉल के ऊपर है, वहाँ पे देखो आप लोग कि पॉपुलेशन एसडी किधर भी नहीं था। ओके, अगर पॉपुलेशन एसडी दिया रहेगा तो वो एग्जाम्पल स्मॉल का रहेगा, तभी भी हम लोगों को लार्ज के मेथड से ही सॉल्व करना पड़ेगा। क्लियर हो गया एग्जाम्पल। ओके, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक और कमेंट करो। Thank you.